दोस्तों, बॉलीवुड के भाईजान यानी कि Salman Khan की हाल ही में रिलीज हुई फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan को जोरदार टक्कर देने के लिए एक फिल्म थिएटर्स में लग चुकी है। फिल्म का नाम है Ponniyin Selvan 2। Most popular historical drama PS 2 सिनेमाघरों में शुक्रवार को रिलीज हुई थी। मणिरत्नम के डायरेक्शन में बनी पोनियन सेल्वन 2 को पहले दिन ऑडियंस का खूब प्यार मिला है। इसी के साथ अपने पहले पार्ट की तरह ही PS 2 ने भी इंडियन Box Office पर बेहद दमदार ओपनिंग ली है और साथ ही खूब कमाई भी कर रही है। तमिल सिनेमा के इतिहास में सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक PS 1 की तरह ही अब PS 2 भी नए रिकॉर्ड्स बनाती हुई नजर आ रही है। इतना ही नहीं, PS 2 ने Salman Khan स्टारर फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan को भी मात दे दी है। दोस्तों, चलिए आपको बताते हैं कि पोनियन सेल्वन 2 ने पहले दिन कितने करोड़ रुपए कमा लिए हैं। बता दें कि पोनियन सेल्वन 2 का ऑडियंस बेसब्री से इंतजार कर रही थी। वहीं अब फिल्म की रिलीज होते ही सिनेमा घरों में पब्लिक की भीड़ उमड़ चुकी है, जिसका नतीजा ये है कि अपने पहले ही दिन फिल्म ने अच्छा खासा कलेक्शन कर लिया है। कमाई के आंकड़ों की बात करें तो सेकनिल की अर्ली ट्रेड रिपोर्ट के मुताबिक पोनियन सेल्वन 2 ने अपने ओपनिंग डे पर 32 करोड़ का शानदार कलेक्शन किया है। बता दें कि ये ऑफिशियल आंकड़े नहीं हैं, ऐसे में इनमें थोड़ा बहुत हेरफेर हो सकता है। वहीं फिल्म की ओपनिंग को देखकर ऐसा लगता है कि ये साल की दूसरी सबसे बड़ी ओपनर और कमाई करने वाली फिल्म साबित हो सकती है। बड़े बजट और multi starrer film Ponniyin Selvan 2 को तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म के स्टार कास्ट की बात करें तो इसमें चियान विक्रम, Aishwarya Rai, कार्थी, त्रिशा कृष्णन, जयम रवि, ऐश्वर्या लक्ष्मी और शोभिता धूलीपाला के साथ साथ आर शरद कुमार, प्रभु, विक्रम प्रभु, जयराम, प्रकाश राज, पार्थिबन, रहमान, लाल, जया चित्रा और नासर के अलावा और भी कई सारे एक्टर्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों, शुरुआती अनुमानों के अनुसार फिल्म ने पहले दिन सभी भाषाओं में लगभग 33 से 35 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। फिल्म की एडवांस बुकिंग भी करीब 10 करोड़ के आसपास की हुई थी। हालांकि बड़े पैमाने पर प्रमोशन के चलते भी लोग मणिरत्नम की पोनियन सेल्वन को देखने के लिए थिएटर्स की तरफ दौड़ रहे हैं। हर कोई इस फिल्म के लिए एक अच्छा खासा फीडबैक भी दे रहा है और डायरेक्शन के साथ-साथ सभी एक्टर्स की एक्टिंग की भी बेहद जमकर तारीफ हो रही है। फिल्म के पहले पार्ट ने सिर्फ अकेले भारत से 337 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था, जबकि विदेशों में इस फिल्म ने एक सौ उनहत्तर करोड़ का जोरदार कारोबार किया था। PS 1 ने ग्लोबल लेवल पर 500 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। हालांकि मेकर्स को इससे कुछ खास मुनाफा नहीं मिला, क्योंकि इसे बनाने में ही 500 करोड़ का खर्चा आया था, लेकिन इसके सेकेंड पार्ट से वो अपनी लागत से ज्यादा निकालने की कोशिश में है। इस फिल्म के आगे Salman Khan की फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan भी फीकी रह गई है। हालांकि हिंदी फिल्म पिछले एक वीक से ही खराब परफॉर्म कर रही थी और ऐसे में PS 2 का रिलीज होना तो भारी गाज गिरता हुआ नजर आ रहा है।
बताते चले कि PS 2 के गानों को ऑस्कर विजेता ए आर रहमान ने म्यूजिक दिया है। पोन्नियिन सेल्वन की दूसरी किस्त कल्कि कृष्णमूर्ति की 1995 में इसी नाम के उपन्यास पर बेस्ड है। फिल्म की वन लाइन स्टोरी की बात की जाए तो ये फिल्म के पहले एंडिंग से शुरू होगी, जहां फैंस पोन्नियिन सेल्वन को अपनी मौत का सामना करते हुए देख चुके थे, क्योंकि Aishwarya Rai की उमई रानी उसे बचाने के लिए समुद्र में कूद जाती हैं। दोस्तों, वहीं बात करें फिल्म की फुल फ्लेज स्टोरी की तो फिल्म पोन्नियिन सेल्वन 2 वहीं से शुरू होती है, जहां नंदिनी ने चोल साम्राज्य को खत्म करना ही अपने जीवन का एकमात्र लक्ष्य बना रखा है। चोल राजा के दोनों राजकुमारों को अपने पिता के खिलाफ हो रहे षड्यंत्र को खत्म करने का बुलावा पिछली फिल्म में ही मिल चुका था। बड़े राजकुमार को नंदिनी से किशोर अवस्था में ही प्यार हो जाता है। नंदिनी ने विवाह किया चोल राज्य के कोषाध्यक्ष पर्वतेश्वर से और षड्यंत्र का ताना बाना बुनते बुनते अब यहाँ तक आ पहुंची है, जहां एक बार फिर उसका बड़े राजकुमार से सामना होना है। फिल्म PS 2 को देखने का असली आनंद उसी तनाव को देखने में आता है। विक्रम और Aishwarya Rai इस बीच के दो विपरीत ध्रुव हैं और इनकी कड़क जब चमक कर कहानी पर गिरती है तो इसके सारे पार्ट्स ऐसे फीके के फीके पड़े रहते हैं। ऐश्वर्या का ये दूसरा रूप यहाँ खुलकर सामने आता है और कहानी का नया मस्तूल रचने की कोशिश करता है। फिल्म PS 2 की अपनी खामियां भी हैं और अपनी खूबियां भी हैं। फिल्म की खामियां ये है कि ये फिल्म इंटरवल से पहले काफी सुस्त चाल से चलती है। डायरेक्टर मणिरत्नम की ये अपनी खास शैली है। वो कहानी के पूर्ण अंकुरण में विश्वास रखते हैं और बाद में मौके पर चौका मारते हैं, लेकिन अब सिनेमा का समय और टेस्ट दोनों बदल गया है। पोन्नियिन सेल्वन एक ऐसी फिल्म है जिसे दो हिस्सों में रिलीज किया गया है, ये बात मणिरत्नम खुद कहते हैं। फिर इस फिल्म को एक सीक्वल की तरह उन्होंने शुरू में क्यों दिखाया, ये बात थोड़ा खटकती है। खटकने वाली बात इस फिल्म में ये भी है कि उन तमाम कैरेक्टर्स की इंटरनल स्टोरी ये फिल्म बिना किसी कंक्लूजन तक पहुंचे ही बीच में छूट जाती है, जिन्हें देखकर कुछ ऐसा लगता है कि जो वो सारे कैरेक्टर्स इंपॉर्टेंट ही नहीं थे तो लोगों को उस पर इतना ज्यादा टाइम देने के लिए क्यों मजबूर किया गया। PS 1 में जो कैरेक्टर्स इंपॉर्टेंट लग रहे थे, PS 2 में वो कैरेक्टर्स बिल्कुल फीके और खानापूर्ति टाइप वाले नजर आ रहे हैं। फिल्म जब तक चलती रहती है तब तक आंखों को मोहित करने वाले सीन्स और रेनबो वाली सजावट जैसी आनंद देती रहती है, लेकिन जब फिल्म खत्म होती है तो ऐसा लगता है कि कुछ तो अधूरा सा रह गया। मणिरत्नम की फिल्म पोन्नियिन सेल्वन के दोनों पार्ट सिर्फ और सिर्फ Aishwarya Rai बच्चन के लिए भी देखे जा सकते हैं। अपनी पहली फिल्म इरुवर से लेकर पोन्नियिन सेल्वन तक Aishwarya Rai ने अपनी एक्टिंग स्किल की उड़ान का प्रदर्शन सुनहरे पर्दे पर अब तक किया है। उसमें एक चैप्टर ही मणिरत्नम के नाम का है। फिल्म पोन्नियिन सेल्वन 2 Aishwarya Rai का एक नया जन्म है। मणिरत्नम से मिला एक्टर का ये पुनर्जीवन ऐश्वर्या के आने वाले सालों के लिए एक नए रनवे का काम भी कर सकता है।
सौंदर्य को उनकी पूरी गरिमा और पूरी आभा के साथ पेश करना Aishwarya Rai बच्चन से उनके इस कैरेक्टर से सीखा जा सकता है। और फिल्म हम दिल दे चुके सनम की नंदिनी को भला कौन भुला सकता है। वो सीधी साधी नंदिनी से ये चालू चालाक नंदिनी तक की Aishwarya Rai की ये एक्टिंग यात्रा भारतीय सिनेमा में एक मिसाल बन रही है। बताते चले कि इस फिल्म को मद्रास टॉकीज और लाइका प्रोडक्शंस द्वारा प्रोड्यूस किया गया है। दोस्तों बता दें कि सितंबर 2022 में रिलीज हुई पोन्नियिन सेल्वन ने जहां दुनिया में तहलका मचा दिया था, वहीं अब पोन्नियिन सेल्वन 2 भी सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। काल्की कृष्णमूर्ति के ऐतिहासिक उपन्यास पोन्नियिन सेल्वन पर बेस्ड इस फिल्म में चोल साम्राज्य की वैभव, कला, राजनीति, अर्थव्यवस्था, युद्ध कौशल आदि का सुंदर चित्रण किया गया है, जिसे दिग्गज डायरेक्टर मणिरत्नम ने बेहद शानदार तरीके से बड़े पर्दे पर उतारा है। पी एस वन में जहां कैरेक्टर्स का परिचय और चोल साम्राज्य की जानकारी दी गई थी, वहीं पी एस टू में किरदारों का विकास और उनके अपने अपने हितों को दिखाया गया है। मणिरत्नम ने इतने बड़े कलाकारों से शानदार काम लेते हुए इम्पॉसिबल सा लगने वाले काम को पॉसिबल करके दिखाया है। यही एक महान डायरेक्टर की पहचान भी होती है। अपनी सुधी हुई स्टोरी लाइन और कलाकारों की बेहतरीन एक्टिंग के दम पर यह फिल्म आज विश्व भर में 3200 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है। इस फिल्म की एक खास बात और है, वो ये है कि ये पहली फिल्म है जो थिएटर में फोर डी एक्स फॉर्मेट में रिलीज हुई है। फिल्म के सेकेंड पार्ट की जानकारी पहले पार्ट की रिलीजिंग के साथ ही दे दी गई थी और तभी से इस फिल्म को लेकर फैंस के बीच तगड़ा बज़ क्रिएट हो गया था। इस फिल्म से इंडियन सिनेमा को काफी ज्यादा फायदा भी होने वाला है। हालांकि भाईजान की फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan को इससे नुकसान पहुंचेगा। बता दें कि फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan से Salman Khan ने पूरे पूरे चार साल बाद बड़े पर्दे पर वापसी की है। ऐसे में सबको ये उम्मीद थी कि सलमान भी एस आर के और उनकी फिल्म पठान की तरह ही कुछ हिस्ट्री क्रिएट करने वाला टाइप करेंगे। इसी के चलते मेकर्स ने Salman Khan की फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan को बड़ी ही प्लानिंग के साथ रिलीज किया था। ईद के मौके पर रिलीज करने के साथ ही फिल्म मेकर्स ने इस बात का भी खासा ध्यान रखा था कि Salman Khan की फिल्म के आसपास कोई बड़ी फिल्म रिलीज ना हो रही हो, जिससे उनकी फिल्म काफी दिनों तक टिकी रहे और अच्छी खासी कमाई कर सके। लेकिन पी एस टू के चलते Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan के मेकर्स के प्लान पर पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan को Box Office पर टिके रहने का पूरा पूरा एक हफ्ता मिला, लेकिन फिर भी ये फिल्म उतनी कमाई नहीं कर पाई जितनी फैंस को इस फिल्म से उम्मीद थी। वहीं एक ही दिन में पी एस टू ने सारा रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan पर भारी पड़ गई है। दोस्तों ये सुनने के बाद आपको क्या लगता है कि क्या Salman Khan की फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan कहीं भी पी एस टू के आगे खड़ी रह पाएगी या नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही पी एस टू को लेकर आपकी क्या राय है ये भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।